नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। स्वागत है आपका Pakki chaupal पर और मैं हूं आपके साथ Jayant yadav। जैसा कि हमने अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि आज हम बात करेंगे देश में बेरोजगारी और भूखमरी के बारे में, जहां पिछले कुछ सालों से आम जनता की जेब पर महंगाई की मार पड़ी है, वहीं बेरोजगारी की दर में भी काफ़ी इजाफा हुआ है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं बेरोजगारी की। आमतौर पर यह माना जाता है कि जिन लोगों के पास अभी प्राइवेट या सरकारी क्षेत्र में कोई काम नहीं है और वो पिछले छः महीने से काम की तलाश कर रहे हैं और फिर भी उन्हें काम नहीं मिला है, तो उन्हें बेरोजगारी की श्रेणी में गिना जाता है। तो आज के समय की अगर बात करें तो भारत की बेरोजगारी की दर सात दशमलव तीन प्रतिशत है। शहरी क्षेत्रों की बात करें तो यह आंकड़ा सात दशमलव आठ प्रतिशत है और ग्रामीण क्षेत्रों में यह आंकड़ा सात दशमलव एक प्रतिशत तक पहुंच गया है। अब बात करते हैं देश में सबसे कम बेरोजगारी वाले राज्यों की। सबसे कम बेरोजगारी वाले राज्यों में गुजरात की बेरोजगारी दर एक दशमलव दो प्रतिशत, मेघालय में एक दशमलव पाँच प्रतिशत, ओडिशा में एक दशमलव आठ प्रतिशत, कर्नाटक में दो दशमलव नौ प्रतिशत और चंडीगढ़ और उत्तर प्रदेश में तीन प्रतिशत दर्ज की गई है। वहीं अगर सीएमआई की रिपोर्ट के मुताबिक जनवरी 2022 में शहरी स्तर पर बेरोजगारी की दर आठ दशमलव एक छः प्रतिशत रही है, जबकि ग्रामीण स्तर पर यह दर पाँच दशमलव आठ चार प्रतिशत पर आ गई है। बेरोजगारी के लिहाज से देश के टॉप पाँच राज्यों की बात करें तो दिसंबर में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी की दर हरियाणा की रही है, यहाँ ये चौंतीस दशमलव एक प्रतिशत रही है। इसके बाद राजस्थान में सत्ताईस दशमलव एक प्रतिशत, झारखंड में सत्रह दशमलव तीन प्रतिशत, बिहार में सोलह प्रतिशत और जम्मू कश्मीर में पंद्रह प्रतिशत रही है। राजधानी दिल्ली की बात करें तो दिसंबर में यहाँ बेरोजगारी की दर नौ दशमलव आठ प्रतिशत रही है। तो कैसे तय होती है बेरोजगारी की दर? दिसंबर में बेरोजगारी की दर सात दशमलव नौ प्रतिशत रहने का मतलब यह है कि काम करने को तैयार एक हज़ार वर्कर में से उनासी को काम नहीं मिल पाया। सीएमआई के हर महीने रिपोर्ट में ये बताती है कि पंद्रह से अधिक उम्र के लोगों को घर-घर जाकर सर्वे करना होता है, उनमें रोजगार की स्थिति की जानकारी लेना होता है। पूरे महीने चलने वाले इस सर्वे में विभिन्न शहरों के बत्तीस हज़ार एक सौ छियासठ घरों के एक लाख पाँच हज़ार पच्चीस से अधिक व्यक्तियों से बात की जाती है। उसके बाद जो परिणाम मिलते हैं उनसे रिपोर्ट यह तैयार की जाती है।
बेशक भूख अब भी दुनिया में एक बड़ी समस्या है, इसमें कोई झिझक नहीं है। भारत में दशा बदतर है, हम चाहे कितनी भी तरक्की और विज्ञान की बात कर लें, लेकिन भूख के आंकड़े हमें चौंकाते भी हैं और सोचने को मजबूर भी करते हैं। केवल उपलब्ध आंकड़ों का ही विश्लेषण करें तो यह स्थिति और भी भयावह हो जाती है। और परेशान करने वाली सबसे बड़ी बात यह है कि वैश्विक भूखमरी सूचकांक जीएचआई की रिपोर्ट के मुताबिक 2021 में भारत को 116 देशों में से 101वां स्थान मिला था, जबकि 2020 में 107 देशों में से चौरानवे स्थान पर था। दुनिया भर में जहां करीब 50 लाख बच्चे कुपोषण के चलते जान गंवाते हैं, वहीं गरीब देशों में 40 प्रतिशत बच्चे कमज़ोर शरीर और दिमाग के साथ बड़े होते हैं। संयुक्त राष्ट्र की एक रिपोर्ट यह भी बताती है कि दुनिया में उनहत्तर करोड़ से अधिक लोग हर दिन भूखे पेट सोते हैं। भारत में खाने के अभाव में हर दिन भूखे पेट सोने वालों की लोगों की संख्या 20 करोड़ से अधिक है, जबकि संयुक्त राष्ट्र के खाद्य एवं कृषि संगठन यानी एएफओ की रिपोर्ट बताती है रोजाना भारतीय 244 करोड़ रुपए यानी पूरे साल में नवासी हजार साठ रुपये का करोड़ रुपए का भोजन बर्बाद कर देते हैं। इतनी राशि से 20 करोड़ से कहीं ज़्यादा पेट भरे जा सकते हैं। लेकिन इसके लिए ना तो सामाजिक चेतना जगाई जा रही है और ना ही कोई सरकारी कार्यक्रम या योजना है। तो इसलिए अपनी थाली में उतना ही खाना खा इतना ही खाना लें जितना कि आप खा सकें। जितना हो सके गरीब और भूखे पेट सोने वाले लोगों से ज़्यादा से ज़्यादा मदद करें। और फिलहाल आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। फिर दूसरी वीडियो में फिर हाजिर होंगे किसी और मुद्दे के साथ में। मुझे दें इजाज़त। नमस्कार।